नमस्कार, स्वागत है ओपी सर स्टडी पॉइंट में। class 10th की firstflight बुक की जो पोएम की सीरीज चल रही थी उसको कंटिन्यू रखते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं नेक्स्ट poem fog. Fog जिसका टाइटल है fog और जिसके पोइट है Carl Sandburg. याद रखिए पोइट एंड poem का नाम आपको सदैव याद रखना है। Fog है Carl Sandburg. Fog का क्या मतलब होता है, जैसा आप सभी जानते हैं, fog का मतलब होता है कोहरा या धुंध। कोहरा या धुंध। विंटर सीजन के अंदर, सर्दी के मौसम के अंदर क्या होता है, जब सुबह होती है, जब ठंड पड़ रही होती है, तो पूरे वातावरण के ऊपर एक सफ़ेद सा वाइट कलर का एक आवरण सा छाया रहता है, उसी को हम कोहरा कहते हैं। सभी संभवतया सभी ने आप लोगों ने देखा होगा। तो देखिए ये जो poem है इसमें एक छोटा सा टॉपिक लिया है fog, और कवि ने यहाँ पर fog की तुलना किससे की है, एक लिटिल कैट से, एक बिल्ली से तुलना की है। किससे की है, बिल्ली से तुलना की है। और इस कविता का मूल भाव मात्र इतना है कि जिस तरह से एक बिल्ली होती है, बिल्ली किस तरह से आती है तब हमें पता भी नहीं चलता। जब किचन के अंदर मान लो दूध पड़ा हुआ होता है तो बिल्ली कैसे चुपके से आ जाती है, अपने को पता ही नहीं चलता। केवल वो यदि बर्तन कोई बजता है तो पता चलता है, बाकी पता नहीं चलता, उसके पैरों की कोई आवाज़ नहीं होती। सेम कंडीशन के अंदर क्या होता है, जब कोहरा चाहता है, कोहरा जब आता है तब बिल्ली की तरह दबे पाँव आता है, यानी कि बिना शोर किए, बिना आवाज़ किए चुपचाप कोहरा आता है। फिर वो वहाँ पर वातावरण के अंदर छा जाता है। यहाँ पर कवि, कवि के अनुसार वो हार्बर और सिटी यानी कि बंदरगाह और शहर के ऊपर छा जाता है और फिर धूप खिलने के साथ वो फिर चुपचाप वैसे ही चला जाता है जिस तरह से बिल्ली चली जाती है। तो आइए समझते हैं कवि, कवि का भाव। The fog comes, कोहरा आता है, ऑन लिटिल कैट फीट, जिस तरह से छोटी बिल्ली लिटिल कैट फीट अपने पैरों के ऊपर, अपने पंजों के ऊपर चुपचाप दबे पाँव आती है, बिना आवाज़ किए, साइलेंटली आती है, उसी तरह से कोहरा आता है। तो कैसे कोहरा आता है, the fog comes on little cat feet, बिल्ली के द, जिस तरह से दबे पाँव बिल्ली आती है उस तरह से कोहरा आता है। It sits looking, it यह बैठ जाता है। इट किसके लिए आया, fog के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा इट का प्रयोग fog के लिए हुआ है। It sits looking, यह बैठता है, कैसे बैठता है, देखिए looking over harbour and city, harbour के ऊपर और सिटी के ऊपर। हार्बर का मतलब होता है बंदरगाह। बंदरगाह क्या होता है, जहाँ पर शिप एंड बोट, <clears throat> ship यानी जहाज, बोट, नावें आती है, ठहरती है और चली जाती है, उसे हार्बर कहा जाता है। तो हार्बर के ऊपर ये बैठ जाता है एंड सिटी। देखिए कोहरे की उत्पत्ति समुद्र से होती है। कोहरे की उत्पत्ति कहाँ से होती है, समुद्र से होती है। तो समुद्र के पास ही हार्बर होता है, बंदरगाह होता है। तो पहले वो कहाँ बैठता है, कोहरा कहाँ छाता है, हार्बर के ऊपर, बंदरगाह के ऊपर, और उसके बाद वो सिटी की तरफ आता है। तो कौन सी जगह पे कोहरा, अ, छाया हुआ बताया है, बैठा हुआ बताया है, तो हार्बर एंड सिटी, याद रखिएगा इसको। अब कैसे बैठता है देखिए, ऑन साइलेंट हाउंचेज, On silent haunches and then moves on. ठीक है, अब जैसे बिल्ली कैसे बैठती है घुटने मोड़कर, घुटने मोड़कर किस प्रकार से बैठती है, वैसे ही यह कोहरा घुटने मोड़कर बैठ जाता है। ऑन हाउंचेज का मतलब घुटने मोड़कर बैठना, घुटने मोड़कर वो बैठ जाता है, साइलेंटली बैठ जाता है, चुपके से बैठ जाता है। बैठने का मतलब यहाँ है छा जाने से। अब देखिए कोहरा कोई लिविंग बींग्स तो है नहीं, कोई जीवित प्राणी तो है नहीं जो बैठेगा। तो यहाँ पर क्या है, कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, पर्सनिफिकेशन या मानवीकरण किया गया है, प्रकृति का मानवीकरण किया गया है। तो वो घुटने मोड़ कर बैठ जाती है एंड देन मूव्स ऑन, और फिर आगे चली जाती है, मूव ऑन हो जाती है, आगे चली जाती है। कब मूव ऑन होती है, जब धूप खिल जाती है, धूप खिल जाती है तो कोहरा हट जाता है। तो कवि ने देखी एक छोटी सी घटना का, कोहरा सर्दी के मौसम में कोहरे के आने का, चुपचाप आने का, उसके फैल जाने का और उसके चले जाने का एक बिल्ली के साथ कंपेयर करके एक जीवंत वर्णन किया है। अब देखिए इंपॉर्टेंट सवाल पे नज़र डालते हैं। पहला सवाल इसके अंदर बनता है, how does the fog come, किस प्रकार से कोहरा आता है, कोहरा कैसे आता है। तो देखिए आंसर होगा the fog comes, the fog comes. यहाँ से हम आंसर लेंगे the fog कम का कम्स हो जाएगा, डज हेल्पिंग वर्ब है प्रेजेंट सिंपल की, तो यहाँ कम्स हो जाएगा आंसर में। द fog कम्स कैसे आता है, साइलेंटली, स्लोली एंड नॉइसलेसली। तीन वर्ड याद रखने हैं, silently, slowly and noiselessly. On little cat feet, on little cat feet, बिल्ली की तरह। ठीक है, दूसरा सवाल, where does the fog come from, fog कहाँ से आता है। तो अभी बताया था कि fog की उत्पत्ति समुद्र से होती है। तो देखिए किस तरह से, the fog comes from the sea, छोटा सा आंसर है, याद रखिएगा। तीसरा सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, why does the poet compare the fog with a cat, कवि ने fog की तुलना कैट से क्यों की है। तो देखिए the poet compares the fog with a cat, cat से तुलना क्यों की है, बिकॉज, क्योंकि जस्ट एज, जिस तरह the cat move silently on its feet, जिस तरह से बिल्ली साइलेंटली चुपचाप अपने पैरों पर चलती है, दबे पांव चलती है, इन द सेम वे, उसी तरीके से the fog creeps in silently, fog भी रेंगता हुआ आता है साइलेंटली चुपके से, into harbour from the sea, समुद्र से कहाँ पर आता है, हार्बर की ओर आता है, बंदरगाह की ओर आता है, फिर सिटी पर जा जाता है। तो इस तरह से बिल्ली और fog की कवि ने तुलना की है। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। पहली बार यदि चैनल पर आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।